Welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है their thoughts about you right now. वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं या किस तरीके के उनके थॉट्स हैं। तो चलिए देखते हैं। ये एक timeless कलेक्टिव reading है, कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेंगी, कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज इट इज छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाए और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। तो चलिए देखते हैं उनके किस तरीके के थॉट्स हैं आपके लिए। पहला कार्ड आ रहा है eight of wands, okay, Aries, Leo, Sagittarius की एनर्जी है। रूट चक्र आया, ग्राउंडेडनेस है, बातचीत हो सकती है या कोई ट्रैवलिंग पर्पस हो सकता है या कहीं ट्रैवल कर रहे हो वहाँ पे आप लोग एक दूसरे से बातचीत कर रहे हो, या फिर जो है ये भी हो सकता है कि आप लोग कहीं एक दूसरे के साथ जाओ किसी भी कारण से, कोई काम के जरिए, किसी और तरीके से। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ कॉइन्स। तो ये हो सकता है इंडिपेंडेंट एनर्जी आ रही है, आप दोनों ही सिंगल हो या फिर वो सोच रहे हैं कि आप सिंगल हो और आप दोनों ही वेल्थ के ऊपर या career के ऊपर काफ़ी हद तक फोकस्ड हो, तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है the emperor, okay, Aries energy है। नेक्स्ट आ रहा है seven of coins, page of swords. तो यहाँ पे ये एनर्जी है कि ये पर्सन चाहे किसी के लिए भी आप देख रहे हो तो वो जो है आपसे बातचीत करके खुशी महसूस करते हैं, आपके साथ ट्रैवल करना, घूमना फिरना या किसी ट्रैवलिंग पर्पस के थ्रू आपके साथ टाइम व्यतीत करना, ये चीज़ जो है उन्हें पसंद आ रही है। क्योंकि यहाँ पे एम्परर का कार्ड भी आया, एक अथॉरिटी फिगर है। हो सकता है आपके ये बॉस हों या आप उनके बॉस हों या इस तरीके से सीनियर जूनियर भी हो सकता है। तो इस तरीके की एनर्जी है कि आपके साथ वो टाइम स्पेंड करने की इच्छा रखते हैं, क्योंकि सेवन ऑफ कॉइन्स आया, बहुत सारे समय से या काफ़ी लंबे समय से ये इच्छा रही है कि आपके साथ वो बातचीत करें या फिर आपके साथ टाइम स्पेंड करें। और ऐसा नहीं कि किसी को लगे कि पर्सनल टाइम स्पेंड किया जा रहा है, नहीं, उनके थॉट्स ये हैं कि आपको वो पहचाने या जाने या करीब तरीके से देखे, तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। और नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ सॉर्ड्स है। पेज ऑफ सॉर्ड्स जो है वो यही एनर्जी है कि आपको वो देखते हैं, आप सोशल मीडिया पे देखते हो, आपको ऑब्जर्व करना उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है और आपके बारे में दिमाग में बार-बार चीज़ों को घुमाना या सोचना पसंद है। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है, आपकी बातें जो है उनके दिमाग में जाती हैं और ऐसे जाती हैं कि मतलब वो टिकती हैं। जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल देती हूँ, आपने उनको कुछ भी कहा, एक नॉर्मल कॉन्वर्जेशन है, ठीक है, तो आपने उन्हें कुछ भी कहा और छः महीने पहले कहा था, तो उन्हें अभी भी वो जो है एग्जैक्ट वर्ड याद होगा, एग्जैक्ट जो है वो आपके अटायर या कह सकते हैं आपके फेस एक्सप्रेशन उन्हें बहुत अच्छी तरीके से याद होंगे। तो इस तरीके का यहाँ पे अटैचमेंट है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे आपके लिए किस तरीके के उनके थॉट्स हैं। तो पहला आ रहा है यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स।
ये पर्सन आपकी स्टेबिलिटी या सिक्योरेंस या एक हाईली स्टेबल पर्सन या सेंसिटिव पर्सन कह सकते हैं कि जो सिक्योर है, अपने आप में इनसिक्योर नहीं है। जैसे कि एक एग्जांपल देती हूँ, अगर मान लो सोसाइटी में किसी ने किसी को कुछ कह दिया तो हर कोई ये पूछता है दूसरे से, यार उसने मेरे बारे में ये कहा, पता नहीं क्यों कहा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आपका ये रवैया है कि कोई कुछ कहता है कहते रहो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तो जैसा हूँ वैसा हूँ। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी और ये चीज़ उनको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ कॉइन्स, वर्गो एनर्जी है। आप हाईली फोकस्ड हो अपने काम में, career में, वर्क में, या फिर कोई भी काम अगर सीखते हो या करते हो तो उसमें हाईली फोकस्ड हो। तो ऐसा नहीं है कि इधर भी देख लिया उधर भी देख लिया, तो वो वाली एनर्जी नहीं है। आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि दुनिया क्या कह रही है या क्या कर रही है, आप अपने आप पे फोकस्ड हो, ठीक है। तो इस तरीके की एनर्जी है और वो आपको इसलिए भी पसंद करते हैं। उनके थॉट्स देखते हैं क्या आ रहा है। नेक्स्ट आ रहा है टेम्परेंस। वो एक पेशेंस वाली एनर्जी में है, लेकिन बैलेंस लेकर आना चाहते हैं, इमोशनल और प्रैक्टिकल रेल्म दोनों का बैलेंस लेकर आना चाहते हैं। स्पिरिचुअली भी वो आपसे अटैचमेंट महसूस करते हैं। यहाँ पे जो है कप्स की एनर्जी आई है, तो इमोशंस जो है वो डीपर है। इस तरीके के इमोशंस है जो कि वो दिखाते नहीं होंगे, क्योंकि ठीक एम्परर के नीचे आया है तो वो दिखाते नहीं है, आपको भी नहीं दिखाते, किसी और को भी नहीं दिखाते, लेकिन इमोशंस यहाँ पे अवेलेबल हैं, तो feelings यहाँ पे डेवलप हो चुकी हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे टेन ऑफ कप्स। तो वो इस तरीके से भी सोचते हैं कि आपके साथ अगर वो आ जाते हैं या किसी तरीके से वो हो जाए, जैसे एक विश वाली एनर्जी होती है कि इच्छा है कि भगवान ये करा दो मेरा तो मैं जो हूँ खुशी महसूस करूँगा, तो वो वाली एनर्जी है, तो आपको वो ऐसे देखते हैं। टेन ऑफ कप्स जो है इमोशनल फुलफिलमेंट को दिखाता है, एक ऐसी फुलफिलमेंट जिसमें आप हैप्पीनेस, हार्मनी, पीस जो है वो अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करते हो। तो आपके बारे में जब भी वो सोचते हैं तो ऐसा उन्हें लगता है कि वो खुशी महसूस कर रहे हैं, जबकि आप वहाँ पे हो भी नहीं। उसके बावजूद जो है उनके दिमाग में ये चीज़ बनती है कि आपके अगर सोचने पर ही जो है वो उनकी मुस्कुराहट आ जाती है, या फिर ये कह सकते हैं कि खुशी महसूस करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कॉइन्स है। एस ऑफ कॉइन्स जो है वो न्यू बिगनिंग को दिखाता है, इन्वेस्टमेंट को दिखाता है, इमोशनल और फाइनेंशियल दोनों तरीके के इन्वेस्टमेंट को दिखाता है। अगर आप एक गर्ल हो और आप जो है रेड फ्लावर या रेड कलर के कपड़े पहनना या फिर जो है रेड लिपस्टिक लगाना या कुछ भी इस तरीके का एक अट्रैक्शन जो है उनको महसूस होता है, तो इस तरीके की एनर्जी है। और जब भी वो आपको इस तरीके से देखते हैं, बेशक आप क्यूट ही क्यों ना हो दिखते होंगे, आपको ऐसा लगता होगा कि भाई मुझे कोई, कोई ऐसे नज़र में क्यों देखेगा, लेकिन उस समय जो है कोई और जो है उनके दिमाग में नहीं आता, सिर्फ और सिर्फ आप पे वो केंद्रित हो जाते हैं। तो इस तरीके के भी थॉट्स उनके मन में चलते हैं। कुछ और एक्शंस या थॉट्स देख लेते हैं, कुछ और वो कहना चाहते हैं। टेन ऑफ कॉइन्स तो वो एक आ, कह सकते हैं कि एक स्टेबिलिटी जो है वो आप में देख पाते हैं। पहले भी यही चीज़ आई थी कि टेन ऑफ कॉइन्स जो है वो एक स्टेबल सिक्योर रिलेशनशिप या लॉन्ग टर्म कमिटमेंट, यहाँ पे जो है एक फैमिली भी दिख रही है, तो ऐसा सोचते हैं। नेक्स्ट आ रहा हायरोफेंट, फैमिली की सोचते हैं भाई वो। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए सेवन ऑफ कप्स, तो सेवन ऑफ कप्स जो है वो कंफ्यूजन दिखा रहे हैं। वो आपकी तरफ से ऐसा महसूस करते हैं कि आप या तो कंफ्यूज हो या आप बोलना नहीं चाहते हो या आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो आप चुनोगे वो नहीं। तो इस तरीके की भी एनर्जी वो महसूस करते हैं। उनके थॉट्स देख लेते हैं क्या आ रहा है आपके लिए। एस ऑफ कप्स और एक और देख लेते हैं फोर ऑफ वॉन्ड्स। तो भाई ये शादी करने में इंटरेस्टेड है, उनके मन में ऐसी चीज़ें चलती रहती है और थॉट्स ऐसे हैं कि वो अगर चाहें तो अभी वो जो है ये चीज़ हो जाए। और लास्ट में आ रहा है नाइन ऑफ कप्स है। नाइन ऑफ कप्स जो है विश फुलफिलमेंट को दिखाता है। वही चीज़ है कि आपके साथ वो एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट रखने की इच्छा रखते हैं। अभी तक एक्शंस नहीं लिए गए हैं, मैं फील नहीं कर पा रही हूँ कि एक्शंस लिए गए, लेकिन इच्छाएं हैं, डेवलप्ड हो रही हैं feelings, और feelings धीरे धीरे ही डेवलप होती हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे एनर्जी है। तो चलिए देख लेते हैं, कुछ गाइडेंस भी देख लेते हैं, फिर उसके बाद पहले लव कार्ड देख लेते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं मैसेजेस उनके कि वो क्या कहना चाहते हैं आपसे। तो यहाँ पे जो है मुझे ऐसा लग रहा है नेचर आप दोनों को पसंद हो सकता है, या नेचर में आप लोग मिले हो, या कोई ना कोई ऐसा इंसिडेंट हो सकता है। तो पहला आ रहा है life is a series of constant constantly shifting cycles. When we resist change, we resist the natural flow of life and create unnecessary stress. Go with the flow, you will be surprised where it leads. तो यहाँ पे यही चीज़ है कि फ्लो के साथ बढ़ो, किसी चीज़ को रेजिस्ट नहीं करना, ये आपके लिए गाइडेंस आई है। नेक्स्ट आ रहा है manifesting miracles, your dream is soon to become reality, trust your heart and continue to follow its guidance. तो यहाँ पे मिरेकल्स हो रहे हैं, आप अपने ड्रीम को जो है वो जियोगे भी और अपनी ज़िंदगी में आगे भी बढ़ोगे। और नेक्स्ट आ रहा है twin flames, your passion ignites. तो यहाँ पे आप लोग ट्विन फ्लेम हो सकते हो, हालांकि सबसे रेजोनेट नहीं करेगा, ज़रूरी नहीं है कि हर इंसान जो है वो एक दूसरे का ट्विन फ्लेम ही हो, लेकिन यहाँ पे एनर्जी ऐसी है कि marriage के पूरे पूरे चांसेस हैं। आपको एक्शन लेने पड़ेंगे, उनको भी एक्शन लेने पड़ेंगे, लेकिन यहाँ पे थॉट्स उनके जो है वो इसी तरीके के हैं। चलिए देखते हैं कुछ उनकी तरफ से कुछ love मैसेजेस, वो क्या कहना चाहते हैं। I day dream about you, तो वो जो है आपके सपने देखते हैं, खुली आंखों से सपने देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है look at look to your inner strength, तो आपको वो एक इनर स्ट्रेंथ या स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी की तरीके से देखते हैं। कुछ और देख लेते हैं कार्ड्स कि वो कैसा सी देखते हैं। I see you in future, तो फ्यूचर में जो है वो आपको मैनिफेस्ट करना चाहते हैं या देखना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है दिस इज द वन, तो वो ऐसा सोचते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए I want to ask you out for coffee and drink. और नेक्स्ट आ रहा है I still remember every word you said. जो मैंने पहले भी कहा था आपको, अगर आपने ध्यान से सुनी हो तो जो भी चीज़ आपने कही है, चाहे वो नॉर्मल कॉन्वर्जेशन ही क्यों ना हो, लेकिन वो जो है उन्हें अभी भी याद है। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स।
तो यहाँ पर ट्री ऑफ लाइफ आया है तो पूरी पॉसिबिलिटी है कि फैमिली सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जैगुआर आया, तो अभी तक हिडन एनर्जीज हैं, feelings जो है वो हिडन है। और नेक्स्ट आ रहा है क्रैब आया है, कैंसर एनर्जी है, वो आपको इस तरीके से देखते हैं कि आपको प्रोटेक्शन भी देना चाहते हो। नेक्स्ट आ रहा है सन है, क्लैरिटी है, लियो एनर्जी है, तो ट्रांसपेरेंट जो है वो रिलेशनशिप रहेगा। चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग। एक लड़की भीगी भागी सी चलती का नाम गाड़ी, तो ये जो बहुत पुराना गाना था वो चीज़ है यहाँ पर, किशोर कुमार का था आई थिंक। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे तेरे नैना, माय नेम इज खान का। और नेक्स्ट है आपके लिए कि क्या आ रहा है, truly madly deeply savage garden का। तो इस तरीके के गाने जो है वो आपको डेडिकेट करना चाहते हैं, इसी तरीके की feelings जो है वो आपके लिए महसूस करते हैं। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.